आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कुछ important tips and tricks idli और डोसा बनाने के लिए। ये देखिए इडली कितनी सॉफ्ट बनी है, डोसा भी देख लेते हैं, बहुत ही क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार हुआ है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। ये रेसिपी मैंने अपनी एक साउथ इंडियन फ्रेंड से सीखी है। मेरे चैनल पे एक CONTEST चल रहा है जिसका एक लकी विनर होगा, उसे टू फिफ्टी रुपीज़ कैश प्राइज़ दिया जाएगा। तो नीचे COMMENT BOX में इसके RULES को एक बार चेक कर लें। मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो ये घंटी बजी है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। इडली और डोसे का बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है एक कप खरी उड़द दाल। तो इस उड़द दाल को हमें कंटेनर में डाल देंगे। वन इस टू थ्री का रेशियो होता है, यानी एक कप दाल है तो तीन कप चावल होता है। टिप नंबर वन यही है कि दाल और चावल को हमें अलग-अलग भिगोना है, इसको मिक्स बिल्कुल भी ना करें। तो इसे दो से तीन पानी से वॉश कर दें और इसे पानी में भिगो के हम रख देंगे। इसी प्रकार यहाँ मैं चावल ले लेती हूँ। तो याद रखें हमें टूटे खंडे चावल का यूज़ करना है, यहाँ बासमती चावल का बिल्कुल भी यूज़ ना करें। तो मैंने यहाँ तीन कप चावल लिए हैं, इसे भी हम अच्छे से वॉश कर देंगे और पानी में भिगो के रख देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ ली है एक मुट्ठी मेथी दाना, उसको भी हम इसमें डाल देते हैं। तो चावल और दाल को हमें अलग-अलग भिगो के इसे तीन घंटे के लिए छोड़ देना है। ये देखिए तीन घंटे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं जो दाल है वो अच्छे से फूल चुकी है। अब जो दाल में जितना पानी पड़ा है हमें बस उतने ही पानी का यूज़ करना है और एक फ़ाइन और स्मूथ पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसे ग्राइंडर में पीस लिया है, तो इसका जो पेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा फाइन होगा और स्मूथ होगा। इसी प्रकार हम चावल को भी पीस लेते हैं। तो चावल और दाल को हमें अलग भिगोना है और दोनों को अलग ही पीसना है क्योंकि दोनों का टेक्सचर बिल्कुल अलग है। तो ये देखिए मैंने चावल को भी पीस लिया है। आप चावल की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, थिक है और चावल जो है वो हल्का सा दरदरा है। तो चावल को मैंने पीस लिया है, इसे कंटेनर में निकाल देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ लिया एक बड़ा भगोना, उसके बाद मैंने इसमें डाला है पिसी हुई उड़द दाल। उसके बाद जो हमने चावल पीसा था उसको भी हम इसमें डाल देते हैं, इसे चम्मच से हल्के से हिला देते हैं। अब दूसरी टिप ये है कि यहाँ हमें अपने हाथों का यूज़ करना है। जैसे हम वड़े के लिए अपने हाथों से फेंटते हैं उसी प्रकार हमें इसे लगातार पाँच से छः मिनट तक हाथों का यूज़ करके इसे फेंटना है ताकि इसमें अच्छे से अंदर हवा भर जाएगी और एयर पॉकेट्स डेवलप होते हैं। और इसे फर्मेंट करने के लिए हमें सात से आठ घंटे तक छोड़ देना है। सात से आठ घंटे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं बैटर जो है वो अच्छा फर्मेंट हो चुका है। याद रखें फर्मेंटेशन के टाइम हमें नमक का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो ये जो है वो पहला फर्मेंटेशन था। इसके बाद हम इससे बैटर को एक घंटे के लिए और छोड़ देंगे तो यही बैटर जो है वो डोसे के लिए तैयार हो जाएगा। उसके बाद आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ इडली कैसे बनाई जाती है। तो इडली के सांचे को लें, इसे ग्रीस कर दें और इसे हल्के हाथों से मिला दें। बैटर में मैंने नमक का बिल्कुल यूज़ नहीं किया। अगर आप इसे ज़्यादा मिलाएंगे तो जो इसके अंदर हवा भरी है, एयर पॉकेट्स हैं, वो सब इसके चले जाएंगे और इडली जो है वो आपकी सॉफ्ट और फ्लफ़ी नहीं बनेगी। तो इसे हम स्टीम कर लेते हैं। तो इसे हमें लगातार पंद्रह मिनट तक बिना इसे उठाए लो फ्लेम पे स्टीम करना है। तो 12 से 13 मिनट बाद एक बार चेक कर लेते हैं। तो लिड को ओपन करके एक बार इसे चेक कर लें, नाइफ़ डाल के देख लेते हैं। तो इडली जो है वो हल्की सी अभी कच्ची है, तो इसे दो से तीन मिनट तक के लिए हम और छोड़ देते हैं। तो पंद्रह से सोलह मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं मैंने इडली निकाल के आपको दिखाई है कितनी सॉफ्ट एंड फ्लफ़ी इडली बन के तैयार हुई है। ये चावल की इडली है, इसके अंदर कितनी अच्छी जाली आई है। तो बहुत ही टेस्टी इडली बन के तैयार होती है। बस थोड़े से प्रोसेस को आप इसे फॉलो करें तो आपकी भी इडली बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो आप इसे सर्व करें कोकोनट की चटनी के साथ और मैंने इसमें स्प्रिंकल किया है थोड़ा सा सांभर का पाउडर। चलिए अब डोसे के लिए आलू बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक वॉक या पैन में मैंने डाला है वन टेबल स्पून ऑलिव ऑयल। आप किसी भी प्रकार का ऑयल यूज़ कर सकते हैं। गैस को ऑन कर देते हैं। तेल को अच्छा गर्म हो जाने देंगे। उसके बाद मैंने इसमें डाली है राई। तो लगभग दो टीस्पून राई डाली है। राई से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो राई को हम चटकने देंगे। इसे कवर कर दें। राई बहुत ज़्यादा उड़ती है तो संभाल के करें। इसके बाद मैंने इसमें डाला है फ्रेश कड़ी पत्ते। तो सात से आठ कड़ी पत्ते को तोड़ के डाल दें। फ्लेम जो है वो लो रहेगी। इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है वन मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज को मैंने पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। बस इसे हम दो से तीन मिनट तक सौटे करेंगे। आप देख सकते हैं प्याज का कलर हल्का सा पिंकिश हो जाता है। बस हमें उतनी देर प्याज को पकाना है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है आधा इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ, तीन से चार हरी मिर्च और वन फोर टी स्पून मैंने ऐड किया है हल्दी पाउडर। इसे अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ लिए हैं उबले आलू, पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू। इनको मैंने हाथ से तोड़ लिया है। इसे भी हम अच्छे से मिला देते हैं। तो फ्लेम जो है वो लो टू मीडियम रहेगी। स्वाद अनुसार नमक डाल दें। बस इससे ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं होता है। तो मैंने यहाँ मैशर का यूज़ किया है तो आलू को हम मैश कर लेंगे। तो थोड़ा आलू मैश करेंगे और थोड़े जो आलू के टुकड़े हैं वो ऐसे ही रहेंगे। इसी प्रकार जो है वो डोसे का आलू बन के तैयार होता है। तो यहाँ लगभग मुझे इस आलू को बनाने में पाँच से छः मिनट लगे हैं। आप यहाँ पे धनिया के पत्ते का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आलू जो है वो बन के तैयार है। अब हम डोसा बना लेते हैं। तो ये मेरे डोसे का बैटर था, मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। तो इसमें से मैंने दो से तीन लैडल फुल या स्पून फुल ऑफ बैटर को निकाल लिया है एक सेपरेट कंटेनर में। ये देखिए, इसे मैंने ऐड किया है स्वाद अनुसार नमक। इसे हम अच्छे से मिला देंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो पानी को इकट्ठे ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे पानी डालेंगे। यहाँ पे ये टिप फॉलो करनी है, जो डोसे की कंसिस्टेंसी है वो बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती है, थोड़ी सी फ्लोई होती है इडली के बैटर से। तो ये बैटर बनके तैयार है। अब मैंने डोसा एक पैन में बनाया है क्योंकि मेरा नॉन स्टिक का तवा जो था वो ख़राब हो चुका था। तो आज मैं डोसा आपको पैन में बना के दिखाती हूँ। तो टिप नंबर फोर यही है कि पैन जो है या आपका तवा है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। पहले हम पैन को गर्म कर लेंगे, उसके बाद फ्लेम को हम लो कर देंगे।
उसके बाद मैंने यहाँ डोसा को हल्के हाथों से जो बैटर है उसे फैला देंगे। थोड़ी देर में हम इसमें घी अप्लाई कर देते हैं। अब यहाँ पे फ्लेम जो आपकी रहेगी वो लो टू मीडियम रहेगी। पाँच से छः मिनट बाद आप देखेंगे डोसा जो है वो बहुत ही क्रिस्पी है, हो गया है और इसने जो अपने साइड्स हैं वो छोड़ दिए हैं। तो ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी डोसा बन के तैयार है। इसी प्रकार मैं आपको एक बार और डोसा बना के दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच डोसे का बैटर लिया है। इसे हम हल्के हाथों से फैला देंगे। अगेन याद रखें कि फ्लेम जो है वो लो रहनी चाहिए। इसे हमने फैला दिया है। उसके बाद हम इसमें घी अप्लाई कर देंगे। अब आप फ्लेम जो है वो हल्की सी मीडियम कर सकते हैं, मतलब लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इसे डोसे को पकाना है। तो घी को डाल दें और ये देखिए डोसे ने अपने एजेस को छोड़ दिया है। तो बहुत ही क्रिस्पी डोसा बन के तैयार हुआ है। तो आप इस मेथड से डोसे और South Indian idli को बना सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट एंड फ्लफ़ी इडली बनती है और क्रिस्पी डोसा बनता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर फॉलो करें। आप इस डोसे के अंदर आलू को फिल कर सकते हैं। यहाँ मैंने डोसे को सर्व कर दिया है। अगर आपको मेरी चैनल की रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।